नमस्कार आज हम लिपी के बारे में पढ़ेंगे भाशा मुख्य रूप से मौकिक होती है लिखने के डंग का विकास कुछ बाद में हुआ प्रतेक भाशा के लिखने की विवस्था या लिपी अलग-अलग होती है इस प्रकर भाशा के लिखने के तरीके को लिपी कहते हैं विश्व की समस्त भाशाओं की अपनी अपनी लिपी है जैसे संस्कृत, हिंदी, इनकी लिपी देवनागरी है अंग्रेजी की लिपी रोमन है, मराथी, मुझराती, इन भाशाओं की लिपी भी देवनाजी ही है